इलेवेंथ नवंबर के बीच DRDO को बे ऑफ बंगाल में long range ballistic missiles test करने थे, लेकिन इन टेस्ट्स को डिले करना पड़ा, जिसका one of the main reason China है, जिसने इन टेस्ट्स को मॉनिटर करने के लिए इस रीजन में एक स्पाई शिप भेजी है, जिसको चाइना एक रिसर्च वेसल बता रहा है। ये 22,000 टन की Chinese vessel Yuan Wang 6 है, जिस पर लार्ज एंटीनास के साथ साथ एडवांस सर्वेलेंस इक्विपमेंट और ऐसे सेंसर्स लगे हैं जो सैटेलाइट लॉन्चेस और लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स की ट्रेजेक्टरीज को ट्रैक कर सकते हैं। इसे इंडोनेशिया के बाली कोस्ट से सेल ऑफ करते हुए देखा गया है। क्योंकि ये शिप वॉरशिप नहीं है, इसीलिए इंडियन नेवी ऐसी शिप्स को सिर्फ इंडिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स यानी कि ईईजी में एंटर करने से रोक सकती है। हाँ, लेकिन ऐसी शिप्स अगर कोई हॉस्टाइल मैन्यूवर करती हैं तो इनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जा सकता है। इस ईयर अर्ली अगस्त में भी युआन वैंग 6 श्रीलंका के हम्बनटोटा पोर्ट पर डॉक था और इस पर इंडिया एंड यूएस ने सीरियस कंसर्न्स उठाए थे।